दोस्तों अगर आप किसी खरीदे हुए घर में रह रहे हैं तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आपने आपके घर की ठीक से जांस तो की है ना? मैं ये इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो देखने के बाद आप खुद अपने खरीदे हुए घर की जांच करोगे क्योंकि इस वीडियो में आप देखेंगे कि जब घर में रह रहे हैं लोगों को अचानक से अपने ही घर में छीपे कमरे मिले वीडियो सुरू करने से पहले आप हमारे यूनिवर्स अडवेंचर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस बैल आइकन को दबा देना जिससे आपको हमारे आने वाले वीडियो की जानकारी मिलती रहे लेट्स बिगेन जब छीपे घर में मिला मौत का सामान 2015 में जेरी नमक एक इनसान ने एक नया घर खरीदा घर का पहला मालिक एक बुढ़ा इनसान था जिसकी मौत हो गई थी इसी वज़े से ये घर जेरी को काफी सस्ते में मिला था घर खरीदने को बस दो हपते हुए थे वो बेस्मेंट में कुछ सफाई करने गया था पर सफाई करते वक्त सीडियों के नीचे उसे प्लाइवूड लगा दिखाई दिया पर उसने प्लाइवूड तोड़ के देखा तो उसे अंदर पूरा एक कमरा दिखाई दिया जिसमें मौत का सामान था वहाँ बंदूग से भरे बक्से थे जिन्दा गोलियां थी कई बम थे कई ऐसे बक्से थे जो काफी भारी थे जेरी से वो उठाए भी नहीं जा रहे थे कभी यूज नहीं की गई गोलियां बम से भरा ये कमरा पड़ा था वहाँ उसे सिक्कों से भरा एक बक्सा भी मिला और भी कई चीजे जेरी को वहाँ मिली ये पूरा समान मिलिटरी के लिए यूज किया जाने वाला समान था ऐसा लग रहा था कि ये कमरा अपने आप एक बंकर था इस घर का मरा हुआ मालिक कौन था उसके पास ये समान कहां से आया ये कभी भी पता नहीं चल सका बिन गुलाए मेहमान रहता था छेपे कमरे में ओहियो के घर में रहने वाले दो इस्टुरेंट्स को उस घर में अजीब अजीब आवाजे सुनाई देती थी किसी के चिलाने की कराने की आवाजें उनको ऐसा लगता था कि ये घर शापित है पर एक दिन हुनोंने घर की चानबीन की तो पता चला कि उस घर के बेस्मेंट के पीछे एक सिक्रेट रूम है जहां कोई रहता है उसी जगह एक बात्रूम भी था जहां ये इंसान कपड़े धोया करता था उसका नाम था जेरेमी जेरेमी उस घर के पहले रहने वाले स्टुडेंट्स का कजिन था घर छोड़ते वक्त उसने उसे वहाँ रहने को कहा था क्योंकि उसे रहने के लिए कोई दूसरी जगह नहीं थी जेरेमी वहाँ रहने के बावजूद उसने घर का कोई भी सामान नहीं चुड़ाया और फिर भी बाद में उसे वहाँ से निकाल दिया गया और एक बिन बुलाय मेहमान रहता था चुपके से कुछ साल पहले इमगूर नामक सोचल लेटवर्किंग साइट पे टू ब्राइट ब्राउनी नामक एक यूजर ने पोस्ट डाली जिसमें उसने कुछ तस्वीरे डाली और कहा कि जब मैं और मेरा छोटा भाई हम पापा के घर में खेल रहे थे तबी खेल खेल में मेरे भाई ने हमारी किताबे रखने वाली आलमारी को खीचा जिसके पीछे एक रास्ता जाता था जो सिधा नीचे जाता था नीचे पूरी एक रूम थी उस रूम तक पहुँचने के लिए काले रंकी सीडियों से जाना पड़ता था उस रूम में चुपके से किसी के रहने की कई निशानिया मिली वहाँ कई खेलने की चीजें उन्हें मिली केले का छिलका जिसे किसी ने सायद कुछी घंटों पहले खाया होगा और वहाँ उस लड़के ने खरी दी एक कैंडी भी थी जो सायद उस शक्स ने रात को सो जाने के बाद चुपके से चुराई होगी पर इमगूर जैसे इमेज शेरिंग साइट पर डाली इस पोश्ट का भरोशा करना कितना सही होगा ये कोई नहीं जानता पर अगर इसमें जरासा भी सच्चाई है तो ये बेहत दिल्चस्प वाक्या शाबित हो सकता है जब छीपे कमरे में मिली नए घर माली को चिट्थी 2005 में जैसन और कैरी ब्राउन इस परिवार ने साउथ कैरोलिना में 75,000 डॉलर खर्च करके एक घर खरीदी किया कुछ दिनों बाद उन्होंने घर का नूतनी करण करने की सोची और इसी के चलते उन्होंने घर की साफ सफाई शुरू कर दी साफ सफाई करते वक्त उन्हें बुक बेस के पीछे एक सिक्रेट कमरा दिखाई दिया जिसमें सबसे पहले एक चिट्थी मिली जेसन और कैरी को लगा कि उन्हें कुछ बड़ा मिलने वाला है पर उनकी ये आसा जल्द ही निरासा में बदल गई क्योंकि उस चिट्थी में लिखा हुआ था कि आखिरकार तुमने इसे ढूंडी लिया इस घर में दिवार पर एक तरह का काला फफुद उग जाता है जिसकी गंद बेहदी खराब है और इसकी वज़े से मेरा परिवार बार बार बिमार पड़ रहा था यही कारण है जो हमें ये घर छोड़ना पड़ा ये पड़के इन दोनों ने इस घर को बेचने वाले एजेंट के खिलाप इस बारे में न बताने की वज़े से कानूनी कारावाई की जब छिपे कमरे में मिले पैसे और बहुत कुछ इमर्जैक नाम के सोसल लेटिजन ने रेडिटी सोसल लेटवर्किंग वेबसाइट पे एक पोस्ट के द्वारा लोगों को जानकरी दी कि उसने अपने घर में छिपा एक तहखाना मिला है जब उसे एक लॉक किया हुआ दर्वाजा मिला तो उसने उसे तो डाला तब उसे अंदर एक साउंट प्रूफ कमरा मिला जिसमें एक इलेट्रिकल सॉकेट और एक ब्रिफ केस मिली जिसके अंदर घडियां, ज्वैलरी, एन्वलोप्स और कुछ पैसे मिले और कुछ टेप मिले, जिसमें लिखा था नो, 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 इस टेप के अंदर क्या था वो पता नहीं चल सका पर इंबर जैक ने कहा कि पुलिस के हिसाब से इसकी मदद से इस केस के बारे में कुछ और ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल सकती है आज के लिए दोस्तों बस इतना ही आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक करना न भूले और आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं वो मुझे कमेंट में जरूर बताएं फिर मिलूंगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार